Hello friend, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे साबूदाने की खीर, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है और बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाती है। यहाँ पे लिया मैंने साबूदाना। साबूदाने को आप देख के समझ गए होंगे कि मैंने इसे भिगा रखा था। बिल्कुल सही समझे आप कि मैंने इसे भिगा के ही रखा था और इसे मैंने पूरा एक घंटे भिगा के रखा था। एक घंटे भीगने के बाद ये देखिए कुछ इस तरीके से हो गया है ये। और पानी मैंने इसका छान के सारा निकाल दिया है। दो तीन पानी से मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। और साबूदाने की खीर बनाने के लिए हमें क्या चाहिए वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ, देख लीजिए। और क्या लिया है मैंने, यहाँ पे लिया है मैंने मावा और ये ले रखा है मैंने किशमिश और यहाँ पे लिया है मैंने काजू, ये बादाम। यहाँ पे देखिए पाँच से छः मैंने हरी छोटी इलायची ले रखी है, इसका हम कूट कर पाउडर बनाएंगे। यहाँ पे लिया है मैंने देसी घी, चिरौंजी ले रखी है। सबसे पहले हम इलायची को कूट कर पाउडर बना लेते हैं। इलायची का पाउडर हमारा बनकर तैयार है। और देख लीजिए हमें क्या चाहिए। यहाँ पे ले रखी है मैंने दूध, ये ले रखा है, एक गिलास दूध लिया है और ये दूध पकाया हुआ है, इसमें फुल मलाई क्रीम वाला दूध है ये। और ये देखिए मैंने लिया है मिल्क पाउडर। इतने ही दूध से आज हम बनाएंगे एकदम गाढ़ी सी खीर और मिल्क पाउडर डालेंगे तो और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। और मीठे के लिए लिया है मैंने ये चीनी एक कटोरी। चीनी हमारी फुल ढाई सौ ग्राम चीनी है और ढाई सौ ग्राम हमने लिया है साबूदाना। तो अब हम सबसे पहले साबूदाने को दूध में पका लेते हैं। कढ़ाई को हमने गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। अब हम कढ़ाई में डाल देते हैं ये देसी घी। सारा देसी घी हम नहीं डालेंगे, आधा थोड़ा सा हम देसी घी डाल देते हैं, इतना देसी घी। और इसे हम मेल्ट कर लेते हैं कढ़ाई में। देसी घी हमारा मेल्ट हो चुका है। अब हम डालेंगे ये भीगा हुआ साबूदाना इसके अंदर और हम इसे थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेते हैं, यानी कि एक मिनट के लिए हम इसे भून लेते हैं देसी घी में। इससे एकदम टेस्ट टेस्ट आपका जो है खीर का एकदम चेंज हो जाएगा। हम भून लेते हैं इसे। साबूदाने को हमने दो मिनट तक लगातार ऐसे ही भून भूना है और भूनते रहे, वरना ये चिपक जाएगा। अब हम इसमें डाल देते हैं ग्लास का दूध। एक ग्लास दूध हम सारा डाल देते हैं और दूध को थोड़ा सा हम पकने देते हैं। तब तक हम ये मिल्क पाउडर को घोल लेते हैं। आप चाहे दूध में घोलें और आप चाहें तो पानी में भी घोल सकते हैं। तब तक हम दूध को पकने देते हैं साबूदाने के साथ। अब हम डाल देते हैं ये मिल्क पाउडर। इसे हमने घोल लिया है, दूध में घोला है, आप चाहें तो पानी में भी घोल के डाल सकते हैं। और इनको हम लगातार पका लेते हैं। ध्यान रखिए चलाते रहें, वरना ये तले में चिपक सकता है। अच्छे से चलाते रहेंगे हम, चलाते हुए इनको पका के गाढ़ा कर लेते हैं। जब तक गाढ़ी और मीठी खीर ना रहे तब तक खाने का मज़ा नहीं आता। ऐसे ही हम गाढ़ा करते हैं इसे।
खीर हमारी अच्छी तरीके से पक रही है। देखिए, अच्छे से ये बॉईल हो रही है, पक रही है। अब हम इसमें डाल देते हैं चीनी और मावा। ये मावा हम डाल देते हैं सारा और डाल देते हैं हम साथ में चीनी मीठे के लिए। आप मीठा अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं और इनको हम पका लेते हैं इनके साथ मिलाकर। ये बहुत ही स्वादिष्ट खीर बनकर तैयार होती है। आपको एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। खीर हमारी अच्छी तरीके से देखिए पक चुकी है। अभी हम इसे थोड़ी देर और पकाएंगे। ये देखिए, ये बहुत ही स्वादिष्ट खीर होती है। अब हम इसमें डाल देते हैं सारे ड्राई फ्रूट। आधा थोड़ा थोड़ा ड्राई फ्रूट, यानी कि आधा ड्राई फ्रूट हमने कट किया है और हमने बचा लिया है। अभी हम गार्निशिंग करेंगे और इन्हें भी हम मिला देते हैं खीर के अंदर। और इसमें हम साथ में डाल देते हैं ये इलायची का पाउडर और इसे भी हम मिलाते हैं खीर में। इलायची का पाउडर डालने से खीर का टेस्ट एकदम चेंज हो जाएगा। इसे भी हम अच्छे से मिलाते हुए अब हम इसे एक मिनट और पका लेते हैं। खीर को हमने एक मिनट लगातार पका लिया है और देखिए कितनी गाढ़ी गाढ़ी हमारी खीर एकदम अच्छी क्यूट सी बनकर तैयार है। अब हम फ्लेम को ऑफ करेंगे और सारी खीर को हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। सारी खीर को देखिए मैंने एक बाउल में निकाल लिया है और ये देखिए साबूदाने की खीर कितनी ज़्यादा क्यूट बनकर तैयार है। देख लीजिए, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी खाने में। अब हम ड्राई फ्रूट से इसे गार्निशिंग कर देते हैं। ये मैंने कटे हुए ड्राई फ्रूट नहीं लिए हैं, आप कट करके भी डाल सकते हैं। सारे ड्राई फ्रूट को हम लगा देते हैं खीर के ऊपर। सारे ड्राई फ्रूट को मैंने देखिए खीर के अंदर डाल दिया है। मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही स्वादिष्ट खीर बनकर तैयार है। मैं आपको कटोरी में निकाल के दिखाती हूँ खीर को। कटोरी में हम निकाल लेते हैं ऐसे। अब आप किसी को भी सर्व कर सकते हैं, किसी को भी दे सकते हैं। देखिए कितनी लाजवाब खीर हमारी बनकर तैयार है। तो अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को फटाफट से आप लाइक करें और मेरे चैनल पे अगर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साइड में दिए हुए बेल आइकन को भी क्लिक करना ना भूलें और लाइक कमेंट शेयर ज़रूर किया करें। तो अगली वीडियो के साथ मैं आपसे फिर मिलती हूँ। हैप्पी होली।